हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं Personal Yahoo Email अकाउंट को आप किस तरह से Microsoft Outlook 2013 में POP यानी कि POP में कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारे हमारा जो Yahoo का ईमेल अकाउंट है उसको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करके लॉगिन कर लेना है, जिस तरह से आप इस वीडियो में देख रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारा Yahoo email account login हो चुका है सक्सेसफुली। मैं यहाँ पे मेल पे क्लिक करूँगा, हमारे जितने भी मेल्स आए हुए हैं, हमने जो सेंड किए हैं, इनबॉक्स में आए हैं, सब टोटल यहाँ पे दिखाई देने लगता है। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, हमारा आउटलुक ओपन करना है। जो Outlook 2013 है आपका, वो ऐप को ओपन करना है, ठीक है। हमें कंट्रोल पैनल में जाना है, वहाँ पे हमें मेल वाले ऑप्शन में जाना है, वहाँ पे शो प्रोफाइल ऐड करना है। यहाँ पे आप कोई भी नाम दे सकते हो, मैं यहाँ पे फ़िलहाल नाम दे रहा हूँ Yahoo POP यानी कि POP. मैं इसको POP में कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। पहला ऑप्शन चूज़ करेंगे मैनुअल, फिर POP और आई मैप नेक्स्ट। यहाँ पे आपका नाम डाल सकते हैं या पर्टिकुलर जो भी यूज़र के लिए आप कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। मैं यहाँ पे अपना नाम डाल रहा हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल का नाम Grow Your Knowledge, और यहाँ पे मैं मेरा ईमेल अकाउंट डालूंगा जो हमारा Yahoo का ईमेल अकाउंट है, ठीक है। और अकाउंट टाइप में मैं POP थ्री रखूँगा क्योंकि मैं POP थ्री में कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। तो जो इसके इनकमिंग और आउटगोइंग SMTP server है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर ये आपका सही रहेगा तो आपको आगे प्रॉब्लम नहीं होगा, अगर यही गलत रहेगा तो आपको प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे इनकमिंग मेल सर्वर में क्या टाइप करना है, pop dot mail dot Yahoo dot com, याद रखिएगा। और नीचे आउटगोइंग में S M T P dot mail dot Yahoo dot com. User name में आपका ईमेल आईडी रहेगा, यहाँ पे पासवर्ड में आपका जो ईमेल आईडी लॉगिन करने का पासवर्ड है वो रहेगा। मोर सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे जनरल में वही रहेगा, आउटगोइंग में चेक मार्क करेंगे, एडवांस में वाले ऑप्शन में आएंगे, यहाँ पे इनकमिंग रहेगा 995, आउटगोइंग आपका रहेगा TLS, या ऑटो भी रख सकते हैं, 587 इसका पोर्ट नंबर रहेगा। इसको ओके कर देंगे। और जो 14 डेज़ रखा है वो उसको सेम रखिएगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं करिएगा। इसको हमने टेक्स्ट किया है, अब देखते हैं इसमें अगर हमारा कुछ सेटिंग गड़बड़ रहेगा तो यहाँ पे क्रॉस आ जाएगा या पासवर्ड का पॉपअप आएगा। अदरवाइज़ हमारा अगर कनेक्शन सही रहेगा, हमने जो भी इसमें इनकमिंग आउटगोइंग पोर्ट्स सब डाल के रखे हैं तो यहाँ पे हमें प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन कई बार क्या होता है, जब हमारा टू स्टेप वेरिफिकेशन होता है तो वहाँ पे प्रॉब्लम आता है, तो हो सकता है यहाँ पे भी हमें ऐप पासवर्ड मांगे।
तो ऐप पासवर्ड अगर मांगेगा तो हमें हमारा ईमेल लॉगिन करना होगा Yahoo का, और वहाँ पे ऐप पासवर्ड के अंदर जाके पासवर्ड जनरेट करना होगा। वो भी मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा है, इसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ आगे प्रॉब्लम होने वाला है। तो जस्ट देखते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, यहाँ पे पासवर्ड का पॉपअप आया है, डोंट वरी। फिर से हमें हमारा अकाउंट लॉगिन कर लेना है ईमेल का। वहाँ पे हमें अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाना है। अकाउंट इन्फॉर्मेशन में आने के बाद आप देख सकते हैं, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड में अकाउंट अकाउंट सिक्योरिटी लिखा है, वहाँ पे क्लिक करना है। अकाउंट सिक्योरिटी में क्लिक करने के बाद नीचे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे हमें ऐप पासवर्ड लिखा है, जनरेट करेंगे। यहाँ पे हम किस लिए बना रहे हैं पासवर्ड, हमने आउटलुक बनाना है तो आउटलुक क्लिक करेंगे और यहाँ पे जनरेट करेंगे। इसका जो पासवर्ड है ये कॉपी करके यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे और इसको सेव कर लेंगे। ये हमारा परफेक्ट है। इसका मतलब हमारा पासवर्ड पहले का जो हमने हमारा ईमेल का पासवर्ड डाला था वो उसने पिकअप नहीं किया। हमें हमारे Yahoo से जो by default password one time generate होता है वो पासवर्ड का रिक्वायरमेंट था, तो हमने वो भी ऐप पासवर्ड कर लिया है। तो गाइज़ अगर आप लोगों ने इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड ध्यान से देखेंगे तो आई होप आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैंने यहाँ पे जीमेल में भी POP आई मैप सेटिंग किस तरह से करते हैं 2013 में वो भी वीडियो अपलोड कर रखा है, और Yahoo को किस तरह से POP और आई मैप में कॉन्फ़िगर करते हैं Microsoft Outlook 2013 में वो भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा जल्द से जल्द। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़रूर देखें। आप लोग अगर वीडियो देखना चाहते हैं जीमेल का POP आई मैप या Yahoo का POP आई मैप, तो प्लीज़ चैनल पे जाइए, उसके प्लेलिस्ट में विज़िट करिए। वहाँ पे हमने Microsoft Outlook 2013 बना रखा है प्लेलिस्ट में। उसके अंदर आपको जीमेल का और Yahoo का POP और आई मैप का सेटिंग किस तरह से करते हैं मैंने वहाँ पे ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखा है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे। वीडियो अच्छा लगे गाइज तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। अगर किसी को और भी कोई रिक्वायरमेंट रहेगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता सकता है, तो मैं उस टॉपिक पे भी वीडियो अपलोड कर दूंगा। ठीक है, thank you so much guys.